नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का The News में। पत्रकार Rajat Sharma ने अब हाई कोर्ट का रुख किया है और ये उन्होंने दो कारणों की वजह से किया है। पहला X को लेकर और दूसरा कांग्रेस के उन नेताओं को लेकर जिन्होंने पत्रकार Rajat Sharma पर लाइव टीवी में एक महिला के साथ गलत शब्दों का इस्तेमाल करना, उनके साथ गाली देने का आरोप जो है लगाया था। अब इस मामले में पत्रकार Rajat Sharma ने ट्वीट हटाने के आदेश का पालन न करने का आरोप लगाते हुए X और कांग्रेस नेताओं के खिलाफ Delhi हाई कोर्ट का रुख किया है। सीनियर पत्रकार Rajat Sharma ने इसे लेकर Delhi हाई कोर्ट के समक्ष एक आवेदन दायर कर आरोप लगाया है, लगाया कि X पूर्व में Twitter और कांग्रेस नेता रागिनी नायक, जयराम रमेश और पवन खेड़ा ने उनके खिलाफ पोस्ट किए गए अपमानजनक ट्वीट को हटाने के निर्देश देने वाले आदेश का उल्लंघन किया। जस्टिस मनमीत प्रीतम सिंह अरोड़ा ने शर्मा द्वारा मानहानि के मुकदमे में दायर आवेदन पर नोटिस जारी किया और X और कांग्रेस नेताओं से जवाब मांगा है। कांग्रेस नेताओं द्वारा यह आरोप लगाए जाने के बाद मानहानि का मुकदमा दायर किया गया कि Rajat Sharma ने चुनाव परिणाम वाले दिन एक शो के दौरान ऑन एयर अभद्र भाषा का इस्तेमाल किया। 14 जून को समन्वय पीठ ने कांग्रेस नेताओं के साथ साथ X को मध्यस्थ दिशा निर्देशों के अनुसार सात दिनों के भीतर सोशल मीडिया पोस्ट हटाने का आदेश दिया। शर्मा की ओर से पेश सीनियर एडवोकेट राजीव नायर ने अदालत को बताया कि तीनों कांग्रेस नेताओं ने उन्हें लिखे गए संदेशों के बावजूद अभी तक आदेश का पालन नहीं किया। उन्होंने कहा कि X ने भी आदेश का पालन नहीं किया और खंडपीठ के समक्ष अपील दायर की, लेकिन कोई स्थगन नहीं किया गया और उसे आदेश का पालन करने के लिए कहा गया। X की ओर से सीनियर एडवोकेट राजशेखर राव पेश हुए और कहा कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ने तीन जुलाई की देर शाम तक आदेश का पालन किया है। हालाँकि नायर ने कहा कि अनुपालन आंशिक है और भारत के भीतर पोस्ट को देखने पर रोक लगा दी गई, लेकिन भारत के बाहर इसे देखा जा सकता है। नायर ने कहा कि वह शीर्ष पत्रकार हैं, उनके 11.2 मिलियन फॉलोअर्स हैं। अगर आदेश केवल भारत में प्रतिबंधित है तो मेरी प्रतिष्ठा कहाँ रह गई है? यह अंतर्राष्ट्रीय प्रतिष्ठा है। उन्होंने आगे कहा कि X द्वारा आदेश का आंशिक अनुपालन स्वामी रामदेव बनाम Facebook I N C में समन्वय पीठ के फैसले के विपरीत है, जिसमें यह माना गया कि जब तक अपलोडिंग भारत से होगी या सूचना डेटा भारत के कंप्यूटर संसाधन पर स्थित है, तब तक भारतीय न्यायालयों को वैश्विक निषेधाज्ञा पारित करने का अधिकार होता है। नायर ने प्रस्तुत किया कि चूँकि मामले के तथ्यों में कांग्रेस नेताओं द्वारा भारत के भीतर आईपी पते के साथ आपत्तिजनक ट्वीट अपलोड किए गए, इसीलिए उन्हें वैश्विक आधार पर अक्षम किया जाना चाहिए।
आवेदन में नोटिस जारी करते हुए अदालत ने X और कांग्रेस नेताओं को अपने जवाब दाखिल करने के लिए दो हफ़्ते का समय दिया और यदि कोई हो तो प्रतिवाद दाखिल करने के लिए दो हफ़्ते का समय दिया। पिछले महीने एकल न्यायाधीश ने शर्मा के अंतरिम निषेध जो है निषेधाज्ञा आवेदन को अनुमति दी थी। अदालत ने निर्देश दिया है, यह निर्देश दिया जाए, उन्होंने देते हुए कहा है कि यह निर्देश दिया जाता है कि X पोस्ट Twitter जिसे हटाया गया नहीं गया, उसे मध्यस्थल दिशा निर्देशों के अनुसार प्रतिवादियों द्वारा सात दिनों के भीतर हटा दिया जाए। यह विवाद तब पैदा हुआ जब कांग्रेस की राष्ट्रीय प्रवक्ता रागिनी नायक ने शर्मा पर 2024 के लोकसभा चुनाव की मतगणना के दिन राष्ट्रीय टेलीविज़न पर उनके साथ दुर्व्यवहार करने का आरोप लगाया था। और इसके बाद उस वीडियो क्लिप को साझा करते हुए कांग्रेस ने इसे लेकर एजेंडा प्रोपेगेंडा के तहत धड़ल्ले से इसको आगे बढ़ाया था और इस मामले पर जो है तरह तरह की बातें कही थी, तरह तरह के रिएक्शन दिए थे, तरह तरह की चीज़ें कही थी और ये बताया था किस तरीके की बातें कही जा रही है या की जा रही है, जिस तरीके की स्थिति जो है बन रही है जो कि सरासर गलत है। यही नहीं, कांग्रेस द्वारा इस मामले को लेकर कई तरह की बातें कही गई थी, कई तरह के आरोप जो है लगाए गए थे और इसे लेकर जयराम रमेश और पवन खेड़ा ने रजत शर्मा पर यह आरोप लगाया था कि लाइव टीवी पर उन्होंने रागिनी नायक को गाली दी। इसके बाद India टीवी ने इन्हें नोटिस भी जारी किया था, इसके बावजूद उन्होंने अपने ट्वीट को नहीं हटाया, जिसके बाद ये मामला कोर्ट गया। कोर्ट ने इस मामले का पूरा ध्यान दिया, पूरे वीडियो क्लिप देखी, वॉइस वगैरह भी सुना गया और पता चला कि रजत शर्मा ने किसी भी तरीके की कोई अभद्र बात ना कही, ना उन्होंने गाली दी। जिसके बाद कोर्ट ने फैसला लिया और उन्होंने कांग्रेस के तीनों नेता यानी जयराम रमेश, पवन खेड़ा और रागिनी नायक को उनके जितने भी ट्वीट्स थे, जिन ट्वीट्स पे उन्होंने रजत शर्मा पर आरोप मढ़े थे, उन ट्वीट्स को डिलीट करने के आदेश दिए और साथ ही साथ ये कहा कि इन ट्वीट्स को जल्द से जल्द डिलीट की जाए ताकि रजत शर्मा की इमेज पर इसका फर्क ना पड़े, क्योंकि ये आरोप निराधार और गलत है। रजत शर्मा ने भी इसे लेकर लाइव आकर उन्होंने क्लैरिफिकेशन दिया था, बताया था कि किस तरीके से उनके नाम को बदनाम किया जा रहा है और ये सारी चीज़ें जो है, जो लाइव डिबेट उस दिन हुई थी उसके चौदह दिन बाद शुरू हुई थी, जिसके बाद उन्होंने कहा था कि हम कोर्ट में मिलेंगे। कोर्ट ने फैसला सुनाया और उसके बावजूद जो है अब जो मामला सामने आया वो ये आया कि उनके जो ट्वीट्स है वो India India के लिए तो हटा लिया गया, लेकिन बाहर के देशों को अभी भी इन ट्वीट्स के एसेस हैं, सिर्फ India में उसे ब्लॉक कर दिया गया। अब ऐसे में X, मैंने पुराना जो Twitter था जिसे अब X बुलाते हैं, उनके ऊपर भी आदेश बनता है कि उन्होंने जो ट्वीट है जिसे पूरी तरीके से डिलीट करना था वो सिर्फ India नहीं बाहर के लिए भी उसे पूरी तरीके से डिलीट करना था, क्योंकि यहाँ पर रजत शर्मा के 11 मिलियन से ज़्यादा फॉलोअर है और उनकी इमेज नेशनल नहीं बल्कि इंटरनेशनल लेवल पर है। और ऐसे में रजत शर्मा के खिलाफ इस तरीके के बयान, इस तरीके के ट्वीट्स उनकी इमेज को क्षति पहुंचाते हैं। इसी वजह से रजत शर्मा ने अब इसे लेकर फिर से कोर्ट का रुख किया और कोर्ट में इसी बात को वापस से रखा है कि जो ट्वीट है उसे सिर्फ सिर्फ India में बैन किया गया, जो कि ऐसा नहीं होना चाहिए, इसे बाहर के देश पर अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे भी बैन करना चाहिए।
यही कारण है कि इस मामले में लगातार अगर आप देखेंगे तो आदेश पारित किए गए, चीज़ें कही जा रही है, बाकी बातें जो है बताई जा रही है। और रजत शर्मा के लिए जो है एक बड़ा अगर आप कहेंगे कि सवाल इमेज का था और ऐसे में अब रजत शर्मा फिर हाई कोर्ट की तरफ रुख किया, जिसके बाद हाई कोर्ट ने इस मामले की सेंसिटिविटी को देखते हुए कांग्रेस के नेता रागिनी नायक, जयराम रमेश, पवन खेड़ा समेत एक्स को भी नोटिस जारी किया है और हफ्ते भर से दो हफ्ते भर के भीतर इस मामले को लेकर जवाब दाखिल करने के लिए कहा है कि अब तक इस मामले में सुनवाई क्यों नहीं हुई, ट्वीट्स वगैरह क्यों नहीं डिलीट किए गए और इसे सिर्फ India से क्यों हटाया गया, इसे इंटरनेशनल लेवल पे क्यों नहीं ट्वीट्स को हटाए गए हैं। तो ऐसे में हमने आपको जो पूरा मामला है ये बड़े विस्तार से बताया है कि ये पूरा मामला क्या है, किस तरीके से जो है रजत शर्मा अब जो है उन्होंने कोर्ट का रुख किया है। रजत शर्मा कोर्ट के सामने काफ़ी कुछ कहते भी नजर आए, उन्होंने इसके लेकर कई सारी बयानबाजियां जो है दी हैं, कई सारे उन्होंने तथ्य जो है सामने रखे हैं। सीनियर पत्रकार रजत शर्मा ने अब इसे लेकर Delhi हाई कोर्ट के समक्ष आवेदन दायर कर आरोप लगाया कि एक्स पूर्व में Twitter और कांग्रेस नेता रागिनी नायक, जयराम रमेश और पवन खेड़ा ने उनके खिलाफ पोस्ट किए गए अपमानजनक ट्वीट को हटाने के निर्देश देने वाले आदेश का उल्लंघन किया। जस्टिस मनमीत प्रीतम सिंह अरोड़ा ने शर्मा द्वारा मानहानि के मुकदमे में दायर आवेदन पर नोटिस जारी किया और एक्स और कांग्रेस नेताओं से जवाब मांगा। कांग्रेस नेताओं द्वारा यह आरोप लगाए जाने के बाद मानहानि का मुकदमा दायर किया गया कि रजत शर्मा ने चुनाव परिणाम वाले दिन एक शो के दौरान ऑन एयर अभद्र भाषा का इस्तेमाल किया था। चौदह जून को समन्वय पीठ ने कांग्रेस नेताओं के साथ साथ एक्स को मध्यस्थ दिशा निर्देशों के अनुसार सात दिनों के भीतर सोशल मीडिया पोस्ट हटाने का आदेश दिया। शर्मा की ओर से पेश सीनियर एडवोकेट राजीव नायर ने अदालत को बताया कि तीनों कांग्रेस नेताओं ने उन्हें लिखे गए संदेशों के बावजूद अभी तक आदेश का पालन नहीं किया है। उन्होंने कहा कि एक्स ने भी आदेश का पालन नहीं किया और खंडपीठ के समक्ष अपील दायर की, लेकिन कोई स्थगन नहीं किया गया और इसे आदेश का पालन करने के लिए कहा गया। एक्स की ओर से सीनियर एडवोकेट राजशेखर राव पेश हुए और उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ने तीन जुलाई की देर शाम तक आदेश का पालन किया। हालांकि नायर ने कहा कि अनुपालन आंशिक है और भारत के भीतर पोस्ट को देखने पर रोक लगा दी गई, लेकिन भारत के बाहर देखा जा सकता है। नायर ने कहा कि वह शीर्ष पत्रकार है और उनके 11.2 मिलियन फॉलोअर्स हैं और ऐसे में इसे India नहीं इंटरनेशनल लेवल पर भी इन ट्वीट्स को हटाना चाहिए। तो ऐसे में हमने आपको जो पूरा मामला है ये बड़े विस्तार से बताया कि पूरा मामला क्या है और इस मामले पर अब आपकी भी जो राय हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर से जरूर साझा करिएगा। धन्यवाद।